भुजंग आसन भुजंग का अर्थ है नाग या कोब्रा इस आसन को करते समय आपके शरीर का उपरी हिस्सा जमीन से ठीक उसी तरह उठा रहता है जैसे एक कोब्रा अपना फन उठाय रहता है इस आसन को करने के लिए सबसे पहले आपको मकरासन की मुद्रा में आना होगा जिसके लिए आप जमीन पर पेट के बल लेट जाएं और अपने पैरों को एक दूसरे से दूर रखें अपने माथे को अपनी हथेलियों पर रखें और अपने शरीर को आराम दे अब मकरासन से आगे बढ़ते हुए अपने दोनों पैरों को आपस में जोड़े और अपने हाथों को सामने की और खीचे अपने माथे को जमीन पर रखें अब अपनी हथेलियों को अपनी छाती के समीप रखते हुए अपनी कोनियों को उठाएं एक गहरी सांस लेते हुए और अपनी ठोड़ी को उंचा करते हुए अपने शरीर को नाभी के हिस्से तक जमीन से उठाएं ध्यान रखें कि आपकी कोनिया आपके शरीर के सीध में रहें और आपके पैर इस तरह तने हुए हो कि आपकी कमर पर अत्याधिक तनाव महसूस ना हो इस थिती में सामाने रूप से सांस लें और छोड़ें और 15-30 सेकेंड तक रहें इस आसन को नियमित रूप से करने पर पीठ दर्द में आराम मिलता है भुजंग आसन पेट की चरबी को घटाता है और कब्स की परेशानी से मुक्ती दिलाता है ये आसन सांस सम्मंधी तकलीफों को दूर करने में सहायक सिध होता है हरनिया और अलसर के रोगियों और गर्भुवती महिलाओं को ये आसन नहीं करना चाहिए यदि आपके पेट का ओपरेशन हुआ हो तो कम से कम 3 महिने तक ये आसन नहीं करना चाहिए पंदर से तीस सिकंड इस थिती में रहने के बाद सांस छोड़ते हुए धीरे से अपने शरीर के उपरी हिसे को नीचे लाते हुए अपने हाथों को सामनी की ओर खीचे और पुना मकर आसन की मुद्रा में आने के बश्चात आराम दायक सांस ले भुजंग आसन तनाव दूर करने के लिए सबसे उपयोगी आसन है इस आसन को नियमित रूप से करने पर आपका तन और मन दोनों स्वस्त रहेंगे